हेलो दोस्तों, कैसे आप सारे लोग? मैं हूं गौरव और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पांच ऐसी बिगेस्ट मिस्टेक के बारे में। अगर आप इन गलतियों को खत्म कर दो तो आप भी मेरे तरह से अपने चैनल को ग्रो कर सकते हैं। और यकीन मानो, सबसे पहले तो ये देख लो लाइव प्रूफ, क्योंकि यहाँ पे अगर मैं कुछ चीज़ें आपको बता रहा हूँ तो आप मेरे ऊपर भरोसा क्यों करोगे, क्योंकि अगर मैंने ग्रो किया होगा तभी तो मैं आपको बता सकता हूँ। तो यहाँ पे आप देखिए, मेरा ये चैनल है और चैनल के मैं अबाउट सेक्शन में जाता हूँ और यहाँ पे आप देख सकते हैं जो मैंने चैनल क्रिएट किया था, ये मैंने किया था 20 जुलाई 2023 को और अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, 20 जुलाई को मैंने क्रिएट किया था, आज है 8 अक्टूबर, यानी 2 महीने 18 दिन इस चैनल को हुए हैं। और आप देख सकते हैं इसमें 12,000 से भी ज़्यादा सब्सक्राइबर हैं और अभी मैंने 31 वीडियो मैंने यहाँ पे अपलोड कर दी है। अगर आप देखो तो मैंने एक वीडियो बना के आपको दिखाया भी था कि स्टार्टिंग पे मैंने अपने चैनल को सिर्फ 15 दिन के अंदर मोनेटाइज करवा लिया था। बहुत सारे ऐसे यूट्यूबर होते हैं जो नया यूट्यूब चैनल क्रिएट करते हैं, उस पर काम करते हैं, सालों हो जाते हैं, उनका चैनल मोनेटाइज नहीं होता। कुछ लोग को 5 महीने लग जाते हैं, कुछ लोग को 6 महीने लग जाते हैं, लेकिन मैंने आपको दिखाया था कि मैंने सिर्फ 15 दिन के अंदर अपने इस यूट्यूब चैनल को मोनेटाइज करवा लिया था। तो कुछ ना कुछ तो बात तो रही होगी, कुछ ना कुछ तो मैं आपको सिखा सकता हूं अगर आप ये चीज़ देखो तो। यहाँ पे मैंने एक वीडियो भी बनाया था जहाँ पे मैंने आपको दिखाया था, ये देखो सिर्फ 30 दिन के अंदर मैंने 10 वीडियो अपलोड करी थी और 10 वीडियो अपलोड करके मैंने सिर्फ एक महीने के अंदर 10,000 सब्सक्राइबर कंप्लीट किए थे, राइट। तो ये चीज़ें मैंने कैसे करी, और मैं आपको बताऊं ये मेरा एक नया चैनल नहीं है, मैंने काफ़ी सारे चैनल क्रिएट किए थे और चैनल क्रिएट करता था, होता क्या था कि वहाँ पर मैं वीडियो अपलोड करता था, फिर एक घंटे बाद जब मैं चेक करता था मेरे वीडियो पे किसी में एक व्यू आए हैं, किसी में 2 व्यू आए हैं। कई बार ऐसा होता था कि चलो मैं देखता हूँ, चलो आज मैंने वीडियो अपलोड कर दी, फिर कल या परसों मैं देखूंगा, और जब मैं दूसरे या तीसरे दिन भी देखता था तो भी मेरे वीडियो में 1 या 2 व्यू आया करते थे। तो ऐसे में मैं बहुत निगेटिव हुआ करता था। और फिर इसके बाद मैंने बहुत सारे बड़े बड़े यूट्यूबर्स की वीडियो देखी और यकीन मानो आज बड़े यूट्यूबर ऐसे हैं कि जो आपको इन्फॉर्मेशन कम देते हैं, रॉन्ग इन्फॉर्मेशन बहुत ज़्यादा देते हैं, जिसके कारण से हमारा चैनल और भैया नीचे चला जाता है, ठप हो जाता है। तो ऐसे में मैं यूट्यूब को सीखना शुरू किया, एनालाइज किया और बहुत सारी चीज़ें मैंने यूट्यूब में सीखी। तो ऐसा नहीं है कि मैंने ये चैनल जो क्रिएट किया तो ये मैं तुक्के में सक्सेस हो गया, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मैंने कुछ ट्रिक्स का इस्तेमाल किया है और वही चीज़ मैं आज आपको बताने वाला हूँ। और ये चीज़ अगर आप भी सीख जाते हो, जो मैंने गलती करी, अगर आप मेरी गलती से सीख जाओगे तो आप भी मेरी तरीके से ग्रो कर पाओगे। तो फिर मैंने क्या किया, जो मेरे चैनल थे उनको मैंने डिलीट किया और एक नया चैनल बनाया और जो मैंने सीखा था अपने यूट्यूब करियर के अंदर वो मैंने अप्लाई करना शुरू किया इस यूट्यूब चैनल के अंदर और मेरा यूट्यूब चैनल ग्रो हुआ। तो सबसे पहली चीज़ देखो, जब भी आप एक चैनल क्रिएट करते हो तो सबसे पहले बहुत सारी चीज़ें होती है कि आपको जब अपना चैनल क्रिएट कर रहे हैं तो उसमें कौन कौन सी सेटिंग करनी होती है, क्योंकि जब हम नया चैनल क्रिएट करते हैं तो ऐसे मतलब जल्दी जल्दी में अपना चैनल क्रिएट कर लिए और इसके बाद वीडियो अपलोड करना शुरू कर देते हैं, तो ऐसे में हमारा चैनल ग्रो होने की संभावना ना के बराबर होती है। तो सबसे पहले जब भी आप कोई भी यूट्यूब चैनल क्रिएट करते हैं तो देखो आपको यहाँ पे I card में एक वीडियो मिल जाएगा, आप उस वीडियो को देखो और सीखो कि यूट्यूब चैनल क्रिएट कैसे किया जाता है। अगर आपने चैनल क्रिएट भी कर लिया है तो ये वीडियो फिर भी आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताया हूँ कि जब आप चैनल क्रिएट कर लेते हैं फिर आपको कौन कौन सी सेटिंग करनी होती है, तो आपको इन चीज़ों का बड़ा ध्यान देना होता है, राइट।
इसके बाद सबसे बड़ी जो गलती है वो ये है कि जब भी हम कोई वीडियो अपलोड करते हैं तो वीडियो अपलोड कैसे करना है ये बड़ा इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि अगर जब हमारी वीडियो पे व्यूज नहीं आएंगे तो सब्सक्राइबर्स भी नहीं बढ़ेंगे। तो सिंपल सा फंडा है कि अगर हम अपने चैनल को ग्रो करना चाहते हैं तो हमारी वीडियो पे अच्छे खासे व्यूज आना चाहिए, राइट। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे ये सारी चीज़ें मैं आपको लैपटॉप के अंदर दिखा रहा हूँ, लेकिन ये काम आप अपने मोबाइल फ़ोन से भी कर सकते हैं। तो देखो आपको मोबाइल फ़ोन में करना क्या है, आपको जैसे मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको गूगल क्रोम ओपन करना है और यहाँ पे आपको सर्च करना है W W W dot YouTube dot com और आपको अपने यूट्यूब अकाउंट से साइन इन हो जाना है। इसके बाद क्या करना है, आपको यूट्यूब स्टूडियो में आना है। कुछ लोग के साथ प्रॉब्लम होती है, इसलिए आपको देखो ऊपर टॉप पे ही सर्च करना है स्टूडियो डॉट यूट्यूब डॉट कॉम और आप सिंपल सा पहुंच जाओगे अपने स्टूडियो पे। इसके बाद आपको देखो वीडियो कैसे अपलोड करनी है, तो देखो अपलोड वीडियो, देखो ये चीज़ अभी आपको ध्यान से सुनना है, क्योंकि हो सकता है आपको पता हो कि यूट्यूब में वीडियो अपलोड कैसे किया जाता है, लेकिन फिर भी ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। हो सकता है देखो यहाँ पे आपका 10 मिनट, 15 मिनट, 20 मिनट लग जाए, बट ये चीज़ जो आपको सीखने को आज मिलेगी बहुत इंपॉर्टेंट है आपके यूट्यूब करियर के लिए, तो आपको इस चीज़ को ध्यान से समझना है। तो देखो यहाँ पे मैं वीडियो अपलोड करता हूँ, सेलेक्ट फाइल पे मैंने क्लिक करा और जहाँ पे मेरी वीडियो है वो मैं उठा लेता हूँ। तो मेरे पास ये एक वीडियो है फाइंड यूट्यूब टॉपिक्स, तो मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ और यहाँ पे मैं अपलोड करता हूँ। इसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि वीडियो अपलोड कैसे किया जाता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने एक वीडियो में बताया था आपको कि वीडियो अपलोड कैसे की जाती है, लेकिन आज जो मैं आपको तरीका बताने वाला हूँ ये उससे भी बेहतर है। तो देखो जब भी आप यहाँ पे आते हैं, जैसे आप कोई भी वीडियो बना रहे हो, जैसे मैंने आपको बताया कि ये जो मैं वीडियो अपलोड कर रहा हूँ इसका टॉपिक है, इसका टाइटल है कि आप यूट्यूब के अंदर टॉपिक को कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं। तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पे मैं सर्च करता हूँ। तो देखो जैसे ही यहाँ पे मैंने टाइप किया how to find YouTube T O P, तभी मेरे पास यहाँ पे बहुत सारे आ गए लिस्ट। तो यहाँ पे देख सकते हैं, जो आपको सर्च नहीं करना है, बस आपको ये टाइप करना है और ये काम आप अपने मोबाइल से भी कर सकते हैं। मोबाइल फ़ोन में आपको क्या करना है, यहाँ पे जो यूट्यूब का ऐप होता है यहाँ पे आपको आना है और यहाँ पे आपको इसी तरीके से सर्च करना है। जब आप सर्च करेंगे तो सर्च करने के बाद आपको उसका स्क्रीनशॉट ले लेना है। जैसे मैं क्या करूँगा, इसका एक स्क्रीनशॉट ले लूँगा। अब यहाँ पे जो सबसे ऊपर है how to find YouTube topics idea, तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, इसको अपने वीडियो का टाइटल रखूँगा। क्या रखूँगा, आ, अपने को इसको वीडियो का टाइटल रखना है और जो नीचे वाले हैं इनको टैग रखना है। लेकिन एक चीज़ आपको और ध्यान रखना है, देखो यूट्यूब के अंदर आज देखा जाए तो भारत में लगभग संतावन करोड़ से भी ज़्यादा ऐसे लोग हैं जो यूट्यूब को रेगुलरली विजिट करते हैं। तो ये चीज़ आपको याद रखना है कि यूट्यूब के अंदर बहुत सारे ऐसे लोग हैं और जैसे मैंने आपको बताया कि India के अंदर संतावन करोड़ से ज़्यादा लोग हैं। तो ऐसे में होता क्या है, अगर आप देखो तो India में लोग कौन सी लैंग्वेज बोलते हैं, हिंदी। तो आपको हिंदी में भी ये चीज़ सर्च करनी पड़ेगी। यहाँ पे मैं सर्च करता हूँ यूट्यूब के लिए टॉपिक तो देखो जैसे ही मैंने यहाँ पे टाइप किया यूट्यूब के लिए टॉपिक, तो यहाँ पे बहुत सारे टैग आ गए हैं, राइट। तो यहाँ पे जो सबसे ऊपर है यूट्यूब के लिए टॉपिक कहाँ से ढूंढें, तो इसको मैं क्या करूँगा, इसको भी अपने वीडियो के टाइटल पे रखूँगा। और साथ ही यहाँ पे क्या करेंगे, जो नीचे हैं इनको मैं यहाँ पे ले लेता हूँ, इसको टैग में इस्तेमाल करूँगा। अब इसके बाद यहाँ पे देखो मैंने सारी चीज़ें कॉपी करके यहाँ पे लिख लिया है। जैसे यहाँ पे मैं, मैंने पहले क्या सर्च किया था, how to find YouTube video topic. तो यहाँ पे जो मेरे पास पहला आया था यहाँ पे देख सकते हैं, उससे रिलेटेड जितने भी टैग थे नीचे उनको मैंने यहाँ पे लिख लिया है। और जब भी आप लिखें तो देखो आपको यहाँ पे एक कॉमा जरूर देना है। इसके बाद जैसे मैंने हिंदी पे सर्च किया था, देखो यूट्यूब वीडियो के लिए टॉपिक कहाँ से ढूंढें, तो ये मैंने लिखा और इसके बाद जितने भी टैग थे उसको मैंने यहाँ पे लिख लिया। अब देखो यहाँ पे करना क्या है, और यही सबसे बड़ा गेम है अगर आप अपनी वीडियो पे अच्छे खासे व्यू लाना चाहते हैं। तो मैंने क्या किया, हिंदी में जो है सबसे पहले मैंने इसको कॉपी किया, कमांड सी से मैंने कॉपी किया। आ, ये मेरे पास मैक है इसलिए मैं कमांड सी कर रहा हूँ। अगर आप विंडो का इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपको कंट्रोल सी यहाँ पे दबाना पड़ेगा, राइट, और आप कॉपी कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखो मैंने क्या किया, यहाँ पे आया और यहाँ पे मैं इसे पेस्ट कर देता हूँ। इसके बाद यहाँ पे देखो मैं क्या करता हूँ, ये मैंने पेस्ट किया और इसके बाद मैं एक इंटर किया और यहाँ पे एक जो सीधी वाली लाइन होती है उसको मैं यहाँ पे लिख दिया। इसके बाद मैं क्या करूँगा, जो दूसरा था इंग्लिश में, तो मैं इसको भी कॉपी करूँगा। कमांड सी से मैंने कॉपी किया करा और यहाँ पे मैं आके पेस्ट कर दिया। तो इस तरीके से देख सकते हैं यहाँ पे मैं 100 वर्ड का इस्तेमाल कर सकता हूँ, लेकिन यहाँ पे 82 हो चुका है। तो अब मैं चाहूँ तो तीसरा टैग भी लिख सकता हूँ, बट तीसरा टैग अगर लिखूंगा, जैसे आपका अगर टॉपिक जो है, टॉपिक का टाइटल छोटा है तो आप 3 भी कर सकते हैं। जैसे मैं एक कोई और जो मुझे पसंद आए तो मैं उसको कंट्रोल सी से कॉपी करूंगा। यहाँ पे मैं मैक का इस्तेमाल कर रहा हूँ इसलिए मैं कमांड सी पे क्लिक करूंगा और कॉपी करने के बाद यहाँ पे देखो फिर से इंटर पे क्लिक करके एक लाइन लगा दूंगा और command B sorry command B से मैंने यहाँ पे पेस्ट कर दिया। बट यहाँ पे ये टाइटल थोड़ी सी बड़ा हो गया। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे आपको ये चीज़ नहीं करनी है। अब आपको क्या करना है, सिंपल सा आपको अपने यूट्यूब चैनल का नाम लिख देना है। देखो जब आप एक नया, आपका चैनल, चैनल जो होता है वो नया होता है तो ऐसे में आपका चैनल रैंक भी नहीं करता। तो अगर आपकी वीडियो रैंक करने लगेगी और आपने अपने यूट्यूब चैनल का नाम भी किसी वीडियो के टाइटल में डाला है तो आपकी चैनल जो है वो भी रैंक करना शुरू कर देगी। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ YT Method. और कई बार ऐसा होता है कि यहाँ पे थोड़ी सी हमारे पास, जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे चौ-, चौरानवे जो है वो ही वर्ड है, लेकिन यहाँ पे हमारे पास अभी छः वर्ड लिखने का और जगह है। तो मैं कई बार क्या करता हूँ, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ Youtube Method. अगर मेरे वीडियो का आप टाइटल देखें तो आप देख सकते हैं मैंने कई बार अपने वीडियो का टाइटल जो लिखता हूँ उसमें कई बार Youtube Method लिखता हूँ। और इसी कारण से पहले मैं आपको बताऊँ कि लोग सर्च करते थे Youtube Method तो मेरा चैनल नहीं आता था, लेकिन अब अगर आप यूट्यूब में जाएं और सर्च करें Youtube Method तो मेरा चैनल रैंक करता है। तो यही तरीके होते हैं कि जिससे आप अपने चैनल को भी ग्रो कर सकते हैं और आप अपनी वीडियो को रैंक कर सकते हैं। अभी देखो, अभी आपको और चीज़ सीखने की ज़रूरत है। अब यहाँ पे मैं क्या करूँगा, यहाँ पे जितनी भी चीज़ें हैं मैंने यहाँ पे लिखी है, अब मैं इसको क्या करूँगा, टैग में इस्तेमाल करूँगा। लेकिन उससे पहले आपको डिस्क्रिप्शन का बहुत ध्यान देना है, क्योंकि अगर आप वीडियो का रैंक करना चाहते हैं तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो मैं क्या करता हूँ, जो भी मैंने टाइटल लिखा है तो यहाँ पे मैं इसे कॉपी करता हूँ और सबसे पहले डिस्क्रिप्शन की पहली लाइन पर ही मैं लिख देता हूँ, देखो वीडियो टाइटल, और यहाँ पे मैंने पेस्ट कर दिया। और सबसे पहली चीज़ यही होती है कि मैं डिस्क्रिप्शन के अंदर भी अपना जो टाइटल होता है वीडियो का उसे पेस्ट ज़रूर करता हूँ। तो ये चीज़ें हो गई। इसके बाद आपको क्या करना है, आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपने देखा होगा, अगर आप नहीं जानते तो वैसे मैंने इसके बारे में एक वीडियो बनाई है, बट लेकिन आपको सेम क्या करना है, आप जो भी वीडियो देख रहे हो तो आप मेरा डिस्क्रिप्शन देख लेना, उसी तरीके से आपको आइडिया लग जाएगा। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, Your Query पे आया और जो भी मैंने टैग कॉपी किए हैं, जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने जितने भी टैग लिए हैं, तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, इसे पूरा का पूरा सेलेक्ट करके कॉपी कर लूँगा और यहाँ पे आके मैं पेस्ट कर दूंगा। अब एक चीज़ आपको ध्यान देना है, जब भी आप कोई भी डिस्क्रिप्शन के अंदर कुछ भी चीज़ें लिखते हैं तो आपको कॉमा का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना है। अगर आप कॉमा का इस्तेमाल करेंगे तो आपको कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक आ सकती है। तो यहाँ पे जितने भी कॉमा है ना, तो मैं उनको हटा के सारे जितने भी टैग हैं उनको एक लाइन में कर दूंगा। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है अगर आप वीडियो को रैंक करवाना चाहते हैं। और यकीन मानो, जब आपने कभी देखा होगा कि अगर आप ट्यूब बडी का इस्तेमाल करते हैं या फिर वीडियो आईक्यू का इस्तेमाल करते हैं तो आपको ये समझ में आएगा कि आपके वीडियो का स्कोर काफ़ी अच्छा रहेगा, हंड्रेड परसेंट तक भी जा सकता है। और अगर आपके वीडियो का एसईओ स्कोर बहुत अच्छा है तो आपकी वीडियो हंड्रेड परसेंट रैंक करेंगी, उसमें वीडियो में अच्छे खासे व्यूज आना शुरू हो जाएंगे। देखो होता क्या है, जब भी हम वीडियो अपलोड करते हैं यूट्यूब के अंदर तो ऐसा नहीं है कि जो वीडियो है एक ही दिन या चौबीस घंटे होती है, ये वीडियो हमेशा के लिए हो जाती है। तो कई बार ऐसा होता है कि हमारी वीडियो पे तुरंत व्यू नहीं आते, बट हमने अगर अच्छे तरीके से एसईओ किया है अपने वीडियो के अंदर तो हमारी वीडियो पे आने वाले टाइम पे व्यूज आएंगे ही आएंगे अगर हमारा वीडियो अच्छा रहा। तो सारे टैग को हमें क्या करना है, एक एक लाइन में कर देना है। इसके बाद जो भी मैंने यहाँ पे कॉपी करा है तो यहाँ पे हमको क्या करना है, देखो जैसे मैं आपको बता दूँ कि यूट्यूब के अंदर जो टैग होता है आपको नीचे जाना है और यहाँ पे आप जो भी करना चाहते हैं, जैसे थंबनेल आपको अपलोड करना है, ये चीज़ें आप अपलोड कर दीजिए। और नीचे आइए, नीचे आने के बाद आपको शो मोर पे क्लिक करना है और शो मोर पे क्लिक करने के बाद आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझना है। यहाँ पे एक चीज़ आपको ध्यान दे-, देना है, देखो यहाँ पे टैग मैं इस्तेमाल करता हूँ तो हमेशा टैग के अंदर अपने चैनल का नाम डालते हैं। अगर आप ये नहीं भी चाहते तो अभी फ़िलहाल इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। अब आपको क्या करना है, जो भी आपने टैग यहाँ पे कॉपी करे हैं तो आपको क्या करना है, इनको पूरा का पूरा यहाँ पे देखो सबको एक लाइन में मैं ला देता हूँ और कॉमा में रखना है। कॉपी करने के बाद यहाँ पे देखो आपको पेस्ट करना होगा। अब पेस्ट करने के बाद होता क्या है, जैसे मैंने आपको बताया था कि इस तरीके से आपको टैग फाइंड करने हैं, तो यहाँ पे जो टैग होता है वो आप पाँच सौ वर्ड का ले सकते हैं, लेकिन यहाँ पे मैंने काफ़ी सारा बड़ा ले लिया। तो जो आपको लगता है कि जो उतना ज़्यादा अच्छे कीवर्ड नहीं है तो आपको उनको कट करके हटा देना है, और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट हो कि जो अच्छे अच्छे आपको टैग लग रहे हैं तो उनको आपको यहाँ पे रख लेना है। अब यहाँ पे देखो इतने ये चार सौ पंचानवे वर्ड का हो गया, पाँच सौ यहाँ पे लिख सकते हैं। तो ये चीज़ें हो गई। अब इसके बाद नीचे आने के बाद यहाँ पे देखो आपको एक लाइसेंस देखने को मिलेगा, ये आपको स्टैंडर्ड यूट्यूब लाइसेंस रखना है और इसको आपको सेलेक्ट ही करना है publish to subscription feed to notify subscribers. जो हमारे सब्सक्राइबर हैं तो उनके सब्सक्रिप्शन फीड में हमारी वीडियो जानी चाहिए, साथ ही उनको नोटिफिकेशन भी जाना चाहिए। इसके बाद आप इसको पब्लिश कर सकते हैं। एक चीज़ आपको और ध्यान देना है, जब आप पब्लिश करेंगे तो पब्लिश करने के बाद यहाँ पे आपको देखो हर दिन जब भी आप कोई भी वीडियो अपलोड करते हैं तो वीडियो अपलोड करते टाइम आपको क्या करना है, जैसे होता क्या है बहुत सारे लोग ये गलती करते रहते हैं कि वीडियो उनकी तैयार हुई और वो वीडियो कभी भी पब्लिश कर दिए, तो ये गलती आपको नहीं करनी है। आपको क्या करना है, यहाँ पे हमेशा शेड्यूल करना है। आपको अपनी वीडियो का एक टाइम डिसाइड करना है। जैसे मैं अपनी वीडियो को अपलोड करता हूँ शाम को आठ बजे, तो आपको क्या करना है, आप भी एक टाइम डिसाइड करिए कि हाँ मैं इस दिन आ, हर दिन इतने बजे ही वीडियो अपलोड करूँगा। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको टाइम जो जैसे आज है आठ तारीख, तो यहाँ पे मैं आठ करता हूँ और इसके बाद यहाँ पे अगर आप देखें तो यहाँ पे आपको टाइम देखने को मिल जाएगा, तो आप टाइम सेट कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। जैसे ये जो चैनल है ये अपने चैनल में अपलोड करती हैं वीडियो छः बजे, तो यहाँ पे मैं छः बजे शाम जो ये वीडियो अपलोड करती हैं तो यहाँ पे आ, ये देखो बारह छः अठारह, तो अठारह पी एम पे मैंने ये वीडियो सेलेक्ट करी और यहाँ पे मैं इसको शेड्यूल कर दूंगा, तो ये वीडियो इनकी पब्लिश हो जाएगी। इस तरीके से आपको भी टाइम डिसाइड करना है और ये इस तरीके से वीडियो अपलोड करना है, राइट। अब यहाँ पे दूसरी जो सबसे बड़ी गलती है वो ये है कि जितने भी नए यूट्यूबर होते हैं तो जब उनकी वीडियो पे व्यू नहीं आते, जैसे मैंने आपको बताया कि मेरी भी वीडियो पे पहले जो मैंने चैनल क्रिएट किया था उस पर व्यू नहीं आते थे, तो हम क्या करते हैं, हम अपनी वीडियो को व्हाट्सएप पे शेयर करने लगते हैं। व्हाट्सएप में होता क्या है कि व्हाट्सएप में हमारे सारे रिश्तेदार हमसे जुड़े होते हैं, हमारे सारे दोस्त हमसे जुड़े होते हैं, तो ऐसे में हम क्या करते हैं, अगर हमारी वीडियो पर व्यू नहीं आते तो हम अपनी वीडियो को व्हाट्सएप में शेयर करने लगते हैं कि भैया, जैसे मैं क्या करता था, मेरे जो दोस्त हुआ करते थे, कॉलेज के दोस्त हुआ करते थे, मैं उनको कॉल किया कि भाई मैंने एक वीडियो भेजा है तेरे को, वो वीडियो देख। अब वो क्या करते हैं, जैसे मैंने वीडियो बनाया किसके ऊपर, मान लो मैं यूट्यूब टिप्स के बारे में वीडियो बनाता हूँ कि यूट्यूब में आप अपने सब्सक्राइबर्स कैसे बढ़ा सकते हैं। अब मैंने अगर वीडियो शेयर किया अपने दोस्त को तो उसको भैया यूट्यूब के बारे में कोई इंटरेस्ट ही नहीं है कि यूट्यूब में Subscriber kaise badhaye हैं, यूट्यूब में चैनल कैसे बनाते हैं, तो ऐसे में उसको क्या मतलब इस टॉपिक से कोई उसका इंटरेस्ट ही नहीं है। तो अगर हम उसको वीडियो भेजते हैं तो वो क्या करेगा, हमारी वीडियो को थोड़ी बहुत देखेगा, फिर कहेगा यार ये क्या बता रहा है, चलो इसको हटा दो। तो ऐसे में क्या होता है, हमारी वीडियो वहीं पर डेड होना शुरू हो जाती है और आने वाले टाइम पर फ्यूचर में हमारी वीडियो पर व्यू आ भी सकते थे, तो हमारा वीडियो वहीं पर ख़त्म हो जाता है और उसके बाद हमारी वीडियो में कभी भी व्यू नहीं आते। तो ये आपको गलती नहीं करनी है। अगर आप किसी को वीडियो भेज भी रहे हो तो आप उसे बोलो कि भैया वीडियो देखना होगा तो फिर पूरा देखना, या फिर आप उस वीडियो को नहीं देखना एक भी, क्योंकि अगर आपकी वीडियो पे लोग नहीं देखते अच्छे तरीके से, आपकी वीडियो को थोड़ी सी देखे और हटा दिए, इससे क्या होता है आपकी वीडियो का ऑडियंस रिटेंशन खराब हो जाता है। अगर आपकी वीडियो पे फिफ्टी परसेंट से ऊपर ऑडियंस रिटेंशन रहता है, मान लो अगर आपने कोई वीडियो बनाई दस मिनट की और दस मिनट की वीडियो आपने बनाई और उसमें पाँच मिनट का मिनिमम ऑडियंस रिटेंशन है, तो आपकी वीडियो और ज़्यादा शेयर हो सकती है। लेकिन अगर आप ये भी, जैसे बहुत सारे लोग के साथ ये होता है कि यार अगर हम अपनी वीडियो को शेयर नहीं करेंगे तो फिर हमारे वीडियो पे व्यू कैसे आएंगे। तो मैंने जैसे आपको बताया कि यूट्यूब के अंदर आज एक्टिव यूजर भारत के अंदर यहाँ पे देख सकते हैं आप भारत के अंदर आज संतावन करोड़ से भी ज़्यादा लोग हैं जो यूट्यूब के एक्टिव यूजर हैं। तो यूट्यूब के पास ऑलरेडी बहुत सारा पोटेंशियल है जिसकी मदद से आपको आपकी जो वीडियो है ना उस पर व्यू आएंगे ही आएंगे, आपको घबराने की जरूरत नहीं है। अब यहाँ पे जो मैं आपको टिप्स देने वाला हूँ वो चीज़ आपको ध्यान देना है। जैसे मैंने आपको बताया, सबसे पहली चीज़ यही कि आपको अपनी वीडियो को शेयर नहीं करना है, और अगर आप शेयर करते भी हो तो उसको बोलो कि भैया तुम मेरी वीडियो को हंड्रेड परसेंट देखना, नहीं तो नहीं देखना। तो ये चीज़ हो जाएगी। अगर आपकी वीडियो को हंड्रेड परसेंट कोई भी बंदा देख रहा है, चार पाँच लोग भी देख लिया, और अगर आपका नया चैनल है तो ऐसे में क्या होगा, यूट्यूब आपकी वीडियो को ब्राउज फीचर में भेजने लगेगा। ब्राउज फीचर का मतलब ये होता है कि जब भी कोई यूट्यूब को ओपन करता है, जैसे कि यहाँ पे आप देखिए यूट्यूब आपने ओपन किया मोबाइल में या फिर लैपटॉप में, तो यहाँ पे जितनी भी वीडियो आ रही है ना ये सारी ब्राउज फीचर के जरिए आ रही है कि यूट्यूब हमारी वीडियो को लोगों को सजेस्ट कर रहा है। तो आपकी वीडियो एक तो ब्राउज फीचर में आने लगेगी अगर ऑडियंस रिटेंशन अच्छा रहेगा, और दूसरी वीडियो आने लगेगी आपकी जो वीडियो है वो अप नेक्स्ट में। अप नेक्स्ट का मतलब ये होता है कि जब भी आप मोबाइल में जैसे यूट्यूब वीडियो देख रहे हो तो आपने देखा होगा जब नीचे आप स्क्रॉल करते हो तो बहुत सारी वीडियो देखती है, तो वो अप नेक्स्ट कहलाती है। अगर आप लैपटॉप में कोई भी वीडियो देख रहे हो तो यहाँ पे देखो आप देख सकते हैं साइड में इतनी सारी वीडियो दिख रही हैं, तो ये कहलाती है अप नेक्स्ट वीडियो। तो जब आपकी वीडियो पे अच्छा खासा ऑडियंस रिटेंशन आने लगेगा, भले आपकी वीडियो पे दो ही व्यू हों, लेकिन दो वीडियो दो भल, दो व्यू हैं और दो व्यू के अंदर ऑडियंस रिटेंशन हंड्रेड हंड्रेड परसेंट रहा है, ये सत्तर अस्सी परसेंट भी रहा है, तो यूट्यूब आपकी वीडियो को और लोगों को सजेस्ट करेगा ही करेगा अप नेक्स्ट में और ब्राउज फीचर में। अब देखो बहुत सारे लोग जैसे ये बोल रहे हैं कि अगर हम अपनी वीडियो को शेयर नहीं करेंगे तो फिर हमारे वीडियो पे व्यू कैसे आएंगे। तो ये चीज़ अब आपको जो मैं आपको टिप्स अभी बताने वाला हूँ वो चीज़ आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये तीसरी टिप्स है मेरी तरफ से। तो यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ लाइव और आपको और अच्छे तरीके से समझ में आएगा। तो यहाँ पे देखिए ये मैंने वीडियो अपलोड करा था कल ही। यहाँ पे मैंने जो वीडियो अपलोड करी थी बाईटी म्यूजिक के बारे में, जो अभी बाईटी म्यूजिक से आप पैसे कमा सकते हैं। तो यहाँ पे देखो मैंने यहाँ पे तीन कीवर्ड का इस्तेमाल किया है। पहला कीवर्ड है बाईटी म्यूजिक ऐप से पैसे कैसे कमाएं, है ना। फिर यहाँ पे how to earn from YouTube music और है यूट्यूब म्यूजिक से पैसे कैसे कमाएं। तो यहाँ पे मैंने तीन कीवर्ड का इस्तेमाल किया है। तो अब जो मेरी तरफ से टिप्स है वो ये है कि जब भी आप कोई भी वीडियो अपलोड करते हैं, जिस भी टाइटल पे आप अपनी वीडियो को अपलोड करते हैं, तो आपको क्या करना है, जितने भी कीवर्ड का आपने इस्तेमाल किया है तो आपको क्या करना है, आपको जितने भी आपके दोस्त हैं, चार दोस्त हैं, पांच दोस्त हैं, छह दोस्त हैं, तो आपको क्या करना है, आपका जो वीडियो है जिस टाइटल पे है आपको उस टाइटल को यूट्यूब पे सर्च करना है। जैसे मैं आपको दिखा देता हूँ, तो यहाँ पे मैं यूट्यूब ओपन करता हूँ। यूट्यूब ओपन करने के बाद आपको क्या करना है, जैसे मेरी वीडियो का टाइटल इतना बड़ा है तो मैं क्या करूँगा, जो सबसे पहला कीवर्ड है बाईटी म्यूजिक ऐप से पैसे कैसे कमाएं, तो मैं इसे क्या करूंगा, इसे कॉपी करता हूं और इसी टॉप इसी चीज़ को मैं क्या करूंगा, यूट्यूब में सर्च करूंगा अपने दोस्तों के मोबाइल पे, जि, जितने भी मोबाइल हैं, चार पांच मोबाइल हैं, तो आपको क्या करना है, इस तरीके से सर्च करना है। इसके बाद जब आप एक नए यूट्यूबर होंगे या फिर आपने अभी अभी वीडियो अपलोड करी है तो आपको भी पता है कि यूट्यूब के अंदर आज इतने सारे क्रिएटर्स हैं कि जब भी आप किसी भी टॉपिक पे वीडियो बनाते हो तो उसी टॉपिक पे 100-200 वीडियो डेली अपलोड होती है। तो ऐसे में अगर आप ऐसा टॉपिक सर्च करते हैं तो आपकी वीडियो नहीं आएगी रैंक पे। जैसे आप देखिए मेरी वीडियो यहाँ पे देखिए पहले नंबर पे आ रही है, ऊपर तो यहाँ पे ऐड चल रहा है, राइट, तो यहाँ पे पहले नंबर पे आ रही है। लेकिन अगर आपकी वीडियो नहीं आती है तो आपको स्क्रॉल करते जाना है, करते जाना है, और जब आप जाएंगे तो आपको 25-30 नंबर पे, 40 नंबर पे आपकी वीडियो दिख जाएगी और आपको इस वीडियो को फुल वॉच करना है। इसके बाद अगर मान लो एक चीज़ मैं आपको और बता दूँ, मान लो इस टॉपिक पे आपकी वीडियो नहीं आई तो आपको क्या करना है, आपने जो दूसरा कीवर्ड का इस्तेमाल किया है तो इस कीवर्ड को सर्च कर सकते हैं या फिर इस कीवर्ड को सर्च कर सकते हैं। तो जिस कीवर्ड पे आपकी वीडियो आ जाए तो आपको क्या करना है, आपको वही जो कीवर्ड है, जैसे यहाँ पे मेरी जो वीडियो है किस पे आ गई, बाईटी म्यूजिक ऐप से पैसे कैसे कमाएं। तो अब हमको क्या करना है, अपने सारे दोस्तों के मोबाइल पे ये चीज़ें सर्च करनी है और सर्च करने के बाद ही अपनी वीडियो को देखना है, राइट। ये चीज़ सर्च करेंगे और आपको नीचे स्क्रॉल करना है और जब आपकी वीडियो मिल जाए तो यहाँ पे आपको अपनी वीडियो देखनी है। इससे फायदा क्या होगा, अगर ये काम आप करते हो अपने सारे दोस्तों के मोबाइल से तो अब क्या होगा, यूट्यूब आपकी वीडियो को लोगों को सर्च लिस्ट में दिखाना शुरू कर देगा। अगर कोई इस टाइटल को सर्च करेगा तो आपकी वीडियो रैंक पे आना शुरू हो जाएगी। और जैसे मैंने आपको बताया कि यूट्यूब में अगर आपको अच्छा खासा पैसा कमाना है तो आपको सर्च में आना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप सर्चेबल टॉपिक पे बनाते हैं या फिर सर्चेबल टॉपिक पे नहीं भी बनाते, लेकिन अगर उस चीज़ को कोई सर्च करता है यूट्यूब पे और अगर आपकी वीडियो को देखता है तो वहां से आपके चैनल को ग्रो होने की संभावना ज़्यादा बढ़ जाती है। तो जैसे इसके पिछले जो मैंने आपको बताया था कि आप अपनी वीडियो को शेयर ना करें, अगर शेयर भी करते हैं तो वहाँ पे 100% देखेंगे तो आपको ब्राउज फीचर से अच्छे व्यू आने लगेंगे और आपको अप नेक्स्ट से भी अच्छे खासे व्यू आने लगेंगे। लेकिन ये काम अगर आप कर देते हैं ना तो आपकी फिर जितनी भी वीडियो अपलोड करेंगे ना तो उसमें मैक्सिमम चांसेस बनेंगे कि आपकी वीडियो पे अच्छे खासे व्यू आना शुरू हो जाएंगे, वो भी सर्चेबल टॉपिक से। तो मैं आपको बताऊं, जो भी मैंने अभी पिछली वीडियो अपलोड करी थी यहाँ पे यूट्यूब मोनेटाइजेशन, और जैसे मैंने अभी अब अभी आपको जस्ट बताया, पहला जो टिप्स दिया था कि यूट्यूब वीडियो अपलोड कैसे किया जाता है, तो यहाँ पे देखो अगर मैं नीचे ले जाऊँ और आपको दिखाता हूँ तो यहाँ पे जो मैंने टैग लगाया है तो आप देख सकते हैं टैग के अंदर कितना अच्छा मुझे रैंकिंग मिल रही है। अभी ये नया चैनल है, पुराना चैनल होता है या बड़ा चैनल होता है तो बात अलग है, बट यहाँ पे नए चैनल में अच्छे खासे मैंने टैग लगाए हैं और मेरी वीडियो पे सर्च से अच्छे खासे व्यू आ रहे हैं। जैसे यहाँ पे देखिए, अगर Youtube Method कोई सर्च करेगा तो देखो ये मेरे चैनल का नाम है, ये दूसरे नंबर पे आ रहा है वीडियो। लेकिन यहाँ पे जैसे बाईटी म्यूजिक से पैसे कैसे कमाएं, अगर ये कोई सर्च करता है तो मेरी वीडियो चौथे नंबर पे आएगी और ये बहुत बड़ी बात कहलाती है। अगर आपकी वीडियो सर्च पे आने लगे ना तो फिर यकीन मानो आप अपने चैनल को बड़ी तेजी से ग्रो कर पाएंगे। यहाँ पे देखिए how to earn from YT music, तो चौथे नंबर पे आएगा। यूट्यूब म्यूजिक ऐप से पैसे कैसे कमाएं, अगर कोई यूट्यूब के अंदर सर्च करता है तो मेरी वीडियो पहले नंबर पे आएगी और ये बहुत बड़ी बात कहलाती है। तो इसी तरीके से जैसे मैंने आपको बताया कि किस तरीके से काम करना है, तो ये मेरी तरफ से तीसरी टिप्स हो गई। अब चौथी टिप्स देखो, ये चीज़ आपको समझना है और ये गलती आपको नहीं करना है। तो आपको क्या करना है, जब भी आप YouTube के अंदर कोई भी वीडियो अपलोड करते हैं तो आपको याद रखना है जो आपकी वीडियो की क्वालिटी हो वो बहुत अच्छी होनी चाहिए। आज देखो YouTube के अंदर बहुत सारे लोग वीडियो बनाते हैं, तो अगर आप उनसे कॉम्पिटिट करना चाहते हैं, उनको भी हरा के आप आगे निकलना चाहते हैं, तो आपको क्या करना होगा, आपको अपनी वीडियो की क्वालिटी को बेहतर रखना पड़ेगा। और वीडियो की क्वालिटी में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है ऑडियो की क्वालिटी। बहुत सारे लोग, अगर आपने देखा होगा जो चैनल ग्रो जिनके नहीं होते, तो अगर आप उनकी वीडियो उठा के देखें तो आपको ये समझ में आएगा कि उनके ऑडियो की क्वालिटी सही नहीं थी। तो और मैंने एक वीडियो भी बनाया था कि अगर आपके पास माइक नहीं है तो भी आप प्रोफेशनल लेवल की ऑडियो एडिटिंग कैसे कर सकते हैं। अगर आप नहीं जानते उसके बारे में तो यहाँ पे मैं आपको लिंक दे दूंगा, तो आप इसे क्लिक करके देख सकते हैं कि अगर आपके पास माइक नहीं भी है तो भी आप प्रोफेशनल लेवल की एडिटिंग कैसे कर सकते हैं और आप अपनी वीडियो की ऑडियो क्वालिटी को बेहतर बना सकते हैं। तो अगर आप अपने वीडियो की ऑडियो क्वालिटी को और जो भी वीडियो के अंदर बता रहे हैं अगर वो बहुत बेहतरीन रहेगा तो लोग आपको छोड़ के नहीं जाएंगे और इससे क्या होगा, आपका चैनल ग्रो होना शुरू हो जाएगा। अब देखो यहाँ पे पांचवी जो टिप्स मैं आपको देना चाहूँगा वो ये है कि जब भी आप किसी भी टॉपिक पे वीडियो बनाते हो तो आपका थंबनेल जो है वो सबसे बेहतरीन होना चाहिए। आपको क्या करना है, जिस भी टॉपिक पे आप वीडियो बना रहे हैं तो आपको उस टॉपिक को यूट्यूब पे सर्च करना है और आपको देखना है कि लोग किस किस तरीके का थंबनेल बनाए हैं और आपको थंबनेल में भी अच्छी मेहनत करनी होगी और आप जितने भी लोग हैं उनसे भी अच्छा थंबनेल आपको बनाना होगा और आपको ऐसा थंबनेल बनाना होगा जो क्लिकेबल हो, लोग उसको क्लिक करने पर मजबूर हो जाए। हाँ, लेकिन आपको क्लिक बेट भी गलत नहीं करना है कि आप थंबनेल कुछ और लगा दिए, वीडियो के अंदर कुछ और बता रहे हैं, तो ऐसे में आपका चैनल ग्रो नहीं होगा बल्कि डेड हो जाएगा। तो आपको थंबनेल बेहतरीन बनाना है, क्लिकेबल बनाना है, लेकिन गलत तरीके से इसका इस्तेमाल नहीं करना है, राइट। तो ये पांच टिप्स हैं जो मैंने अपने चैनल पे इस्तेमाल किया और इसी कारण से मेरा चैनल बड़ी तेज़ी से ग्रो हुआ है। तो आप भी इन चीज़ों को इस्तेमाल करके आप अपने चैनल को बड़ी तेज़ी से ग्रो कर सकते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूँ आज की ये वीडियो जो मैंने आपको बताई है, जितनी भी चीज़ें बताई है, तो आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आ गई होगी। अब अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो आप इसे लाइक जरूर कर देना यार, यहाँ पे मैंने काफ़ी मेहनत की है आप आपके लिए, तो आप इस वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और अगर आप मुझसे अच्छे से पर्सनली जुड़ना चाहते हैं तो आप मुझे Instagram में फॉलो कर सकते हैं, उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ ही आप मुझे फेसबुक में भी फॉलो कर सकते हैं, जहां पर फेसबुक में आपको काफ़ी सारी चीज़ें देखने को मिलेगी। तो I hope video पसंद आई है तो लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।